So hey guys, welcome back to the Allusion. तो जैसा कि आप जानते हैं कि VOCAB में हमारी एक अभी सीरीज चल रही है WORD POWER MADE EASY की, जिसमें हमारी दो क्लासेस हो चुकी हैं और हम इसे सेशन वाइज कवर कर रहे हैं, जिसमें कि हमारी सिक्स सेशंस कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। और आज हमारी तीसरी क्लास है जिसमें कि हम आगे बढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं आगे क्या है हमारा। तो आज हम पढ़ेंगे सेवन टू टेन, यानी सात से दस सेशन तक पढ़ेंगे। टोटल आज हम चार सेशंस कवर करने वाले हैं, जिसमें कि हम वेरियस प्रैक्टिशनर्स के बारे में बात करेंगे। प्रैक्टिशनर्स क्या होते हैं गाइस? तो एक तो होते हैं डॉक्टर्स, जो हमने लास्ट क्लास में पढ़े। दूसरे होते हैं प्रैक्टिशनर्स। डॉक्टर के पास क्या होती है? डिग्री होती है। वो आपको आ, क्या कहते हैं, ड्रग्स they सकते हैं, दवाइयाँ दे सकते हैं और दवाइयों से वो आपका इलाज करते हैं। लेकिन ये प्रैक्टिशनर्स जो होते हैं, ये क्या ये क्या करते हैं, कोशिश करते हैं जहाँ तक आपको दवाई की ज़रूरत ना पड़े और फिज़िकली मैनुअली आप ठीक हो जाओ, ठीक है। सो चलिए आज हम प्रैक्टिशनर्स के बारे में पढ़ेंगे और हमारे आसपास भी बहुत सारे प्रैक्टिशनर्स होते हैं जिनके हम नाम नहीं जानते हैं। सो ये बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से हमारे आसपास प्रैक्टिशनर्स हैं, ठीक है। सो सबसे पहले हम सेवन सेशन को कवर करेंगे, जिसमें हमें क्या मिलेंगे, हमेशा की तरह कुछ आइडियाज़ मिलेंगे और फिर उन आइडियाज़ को हम आगे डिस्कस करेंगे अच्छे से, ठीक है। चलिए सबसे पहले आइडिया पे बढ़ते हैं। सबसे पहला आइडिया है बिहेवियर। गाइस ये बिहेवियर क्या होता है? तो हर एक ह्यूमन का अपना कोई ना कोई बिहेवियर होता है, ठीक है, और सबके बिहेवियर में कुछ ना कुछ डिफरेंस होता है। तो इन बिहेवियर के बीच में जो डिफरेंसेस होते हैं, इन डिफरेंसेस की स्टडी कोई करते हैं, ठीक है। और बिहेवियर में क्यों चेंजेस आते हैं, क्या चेंजेस है, क्या है नहीं है, उसके बारे में कौन हमें बतलाते हैं, तो चलिए देखते हैं आगे कौन बतलाते हैं। तो यहाँ पे है कि by educating and training this practitioner is a expert in the dark mysteries of human behaviour, ठीक है। ये जो प्रैक्टिशनर होते हैं ये क्या होते हैं, ह्यूमन बिहेवियर के जो डार्क मिस्ट्री होती है कि लोग इन, इसका बिहेवियर ऐसा क्यों है, ये ऐसा क्यों सोच रहा है, इस चीज़ को लेकर ये ऐसे क्यों रिएक्ट कर रहा है, उस चीज़ उस चीज़ की जो डार्क मिस्ट्री होती है वो उस पर प्रैक्टिस करते हैं, उसकी उन्हें ट्रेनिंग होती है, ठीक है। उसके बाद what makes people act as they do, why they have certain feelings, how their personalities were formed. वही बात कि ये इस बात को लेकर ऐसे क्यों रिएक्ट कर रहा है, ठीक है, आ, उसकी ऐसी फीलिंग क्यों है, जब भी मैं इस बारे में बात करता हूँ तो वो ऐसे क्यों रिएक्ट करता है, उसके साथ ऐसे, आखिर ऐसा क्यों हुआ है, मतलब क्या हुआ आखिर उसके साथ कि वो ऐसा रिएक्ट कर रहा है या फिर कुछ नहीं हुआ है, वो नॉर्मली रिएक्ट कर रहा है। तो उन चीज़ों के बारे में वो क्या करते हैं, बात करते हैं। In short, what makes them tick. Such a professional is often employed by industries, schools and institutions to devise means for keeping workers productive and happy, students well adjusted and inmates contented. होता क्या है गाइस कि ऐसे जो प्रैक्टिशनर्स होते हैं इनको बहुत सारे बड़े-बड़े कंपनियों के द्वारा एम्प्लॉयमेंट मिलता है, ठीक है। इन्हें कुछ काम नहीं होता, इनका बस यही काम रहता है कि वहाँ पे जितने भी वर्कर्स हैं, किसी भी कंपनी में जितने भी वर्कर्स हैं या किसी स्कूल में जितने भी स्टूडेंट्स हैं, वो अधिक से अधिक प्रोडक्टिव हो सके अपने काम को लेकर के, ठीक है। तो क्या किया जाए, उन्हें कैसे मोटिवेट किया जाए, ठीक है, उनके माइंड के गहराई में उनके सोच को कैसे हम डेवलप कर सकें किसी काम को लेकर के। अगर कोई वर्कर किसी कंपनी में काम कर रहा है तो उस कंपनी के प्रति उसका लगाव बने, वो अधिक से अधिक प्रोडक्टिव बने, उसके लिए क्या होता है गाइस कि उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है कि लोगों को कैसे डील करना है, उन्हें कैसे समझाना है, उन्हें कैसे मोटिवेट करना है। ये होते हैं इस टाइप के प्रैक्टिशनर्स, ठीक है। So with a state licence this person may also do private और ग्रुप थेरेपी। इनके पास अगर स्टेट लाइसेंस हो या अगर बनवा लें तो ये प्राइवेट में या फिर अपने प्राइवेट खोल सकते हैं, प्राइवेट कंपनी खोल सकते हैं अपने, या फिर ये ग्रुप थेरेपी भी दे सकता है, ठीक है। तो जो आपके बेसिकली यहाँ पे क्या आइडिया मिला हमें कि जो आपके माइंड के साथ जुड़ा होता है, तो माइंड के साथ कौन जुड़ा होता है, आप खुद दिमाग लगाओ। ऐसे कौन होते हैं प्रैक्टिशनर्स, ये कहलाते हैं साइकोलॉजिस्ट। जी हाँ, इन्हें हम क्या कहते हैं, साइकोलॉजिस्ट। आपने देखा होगा कि जब किसी के, जब किसी को मेंटल प्रॉब्लम होता है तो उन्हें हम लेकर जाते हैं किनके पास, साइकेट्रिस्ट के पास। वो भी साइको से ही जुड़ा होता है, साइकोलॉजिस्ट के पास लेके नहीं जाते उन्हें, साइकेट्रिस्ट के पास लेके जाते हैं, लास्ट क्लास में जो हमने पढ़े थे, ठीक है। बट ये साइकोलॉजिस्ट जो होते हैं ये भी माइंड से जुड़े होते हैं और ये क्या करते हैं, आपको आपके माइंड को पढ़ने का काम करते हैं, ठीक है, कि आपको क्या हुआ आपके साथ, आपको कैसे मोटिवेट किया जाए किसी काम को लेकर के, ठीक है। ऐसे होते हैं साइकोलॉजिस्ट। अब आगे हम बढ़ते हैं, ये आपको समझ में आ गया तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे आता है हमारा second number, worries, fear and conflicts, ठीक है। चिंताएं, डर या कॉन्फ्लिक्ट अगर आपके में है तो आप किन के पास जाओगे, किनसे आप अपना इलाज करवाओगे, ये हम देखते हैं। This practitioner is a physician, psychiatrist और साइकोलॉजिस्ट, ठीक है। ये साइकेट्रिस्ट भी हो सकते हैं, फिजिशियन भी हो सकते हैं, साइकोलॉजिस्ट भी हो सकते हैं। Who has been specially trained in the techniques devised by Sigmund Freud. एक सिगमंड फ्रायड करके साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये टेक्निक दिया था, ठीक है, जिस पे ये काम करते हैं। उनका क्या टेक्निक था कि encouraging you to delve into that part of your mind called the unconscious.
कभी-कभी क्या होता है गाइस कि हमारे जो दो तरह के माइंड होते हैं तो आपको पता ही है, कॉन्शियस एक अनकॉन्शियस। हम किसी चीज़ पे जब रिएक्ट करते हैं तो हमारे अनकॉन्शियस माइंड से रिएक्शन आता है, उस पर हम कभी सोच समझ कर रिएक्ट नहीं करते हैं। किसी पे, किसी, किसी बात पे हम चिल्लाने लगते हैं अचानक से, किसी बात को लेकर हम बहुत ज़्यादा हंसने लगते हैं, खुश हो जाते हैं, तो वो जो होता है हमारा अनकॉन्शियस माइंड के द्वारा कंट्रोल होता है। तो इस टाइप के जो प्रैक्टिशनर्स होते हैं ये सिगमंड फ्रॉइड के दिया, द्वारा दिए गए जो टेक्निक्स हैं उन पे स्टडी करते हैं और ये क्या करते हैं, सीधा आपके माइंड को, अनकॉन्शियस माइंड के रिएक्शन को आ, क्या कहते हैं, पढ़ते हैं, उन्हें देखते हैं, उन पे स्टडी करते हैं कि आखिर ये ऐसा रिएक्ट क्यों कर रहा है, ठीक है। By reviewing the experiences, traumas, feelings and thoughts of your earlier years, okay, you come to a better understanding of your present worries, fear, conflicts, repressions, insecurities and nervous tensions, ठीक है। तो इस टाइप के जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं आपके, ये इन्हें देखते हैं। Thus taking the first step in coping with them. Treatment consisting largely in listening to and helping you to interpret the meaning of your free flowing ideas is usually given in frequent sessions that may well go on for a year or more, ठीक है। इनका जो ट्रीटमेंट चलता है ये बहुत लंबा चलता है। ये जब भी किसी को ट्रीटमेंट देते हैं इनका बहुत ही लंबा ट्रीटमेंट चलता है, क्योंकि ये डायरेक्ट आपके अनकॉन्शियस माइंड पे स्टडी करते हैं। ये आपके अनकॉन्शियस माइंड, अगर आपका कुछ गलत रिएक्शन आ रहा है किसी चीज़ को लेकर के, ठीक है, आप कुछ अजीब सा रिएक्शन रिएक्ट कर रहे हो किसी चीज़ को लेकर के, तो आपको जब आपके फैमिली वाले डॉक्टर के पास लेके जाते हैं, प्रैक्टिशनर के पास लेके जाते हैं, तो ये इन्हें थोड़ा टाइम देना होता है ताकि ये आपके साथ जुड़े, आपसे आ, ये कनेक्शन बना सके, ताकि क्या कर सके, आपके उस प्रॉब्लम को ठीक कर सके, ठीक है। तो ऐसे हम क्या कहते हैं, साइको एनालिस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं इन्हें, साइको एनालिस्ट, यानी कि ये आपके माइंड को एनालाइज करते हैं। ये आपके माइंड को क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं कि आपका अनकॉन्शियस माइंड ऐसे क्यों रिएक्ट कर रहा है, ठीक है, उस पर हम कर, करते हैं, ठीक है। सो ऐसे क्या कहलाते हैं, साइको एनालिस्ट कहलाते हैं ऐसे प्रैक्टिशनर्स, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा टीथ, दांत। फिर अगर दांत की बात करें तो दांतों के लिए तो गाइज हम कहते हैं डेंटिस्ट के पास जा रहे हैं, बट जो डेंटिस्ट होते हैं वो डॉक्टर्स होते हैं। डेंटिस्ट क्या होते हैं, डॉक्टर्स। और दांतों का सारा ही इलाज हमारा डॉक्टर नहीं करता है। मैंने आपको बताया ना कि जो दवाइयाँ देते हैं वो डॉक्टर्स कहलाते हैं, बट हमारे पास आप एक बार गौर करो तो हम क्या करते हैं, कभी-कभी हम जाते हैं डॉक्टर के पास, दांत के डॉक्टर के पास, तो हम क्या करते हैं, अपने दांतों को सीधा करवाते हैं। किसी किसी का क्या होता है कि दांत थोड़ा, आ, थोड़े अजीब ढंग के होते हैं, तो उन्हें क्या करते हैं, ये सीधा करते हैं या फिर उन्हें सही पोजीशन में लाते हैं। तो ऐसे जो होते हैं ये बहुत ही कम ड्रग्स का यूज़ करते हैं या ना के बराबर यूज़ करते हैं। ये क्या करते हैं, फिजिकल टेक्निक्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ऐसे क्या कहलाते हैं जो दांतों के प्रैक्टिशनर्स होते हैं। This practitioner is a dentist, ये हालांकि डेंटिस्ट ही होते हैं, who has taken post graduate work in the straightening of teeth. ये क्या करते हैं, आपके दांतों को सीधा करते हैं। इनका काम होता है क्या, दांतों को सीधा करना, ठीक है। तो ऐसे क्या कहलाते हैं, ऑर्थोडोंटिस्ट कहलाते हैं, ठीक है। ये हमने शायद लास्ट क्लास में पढ़ा भी था, याद करो, ऑर्थोडोंटिस्ट पढ़ा था ना। तो ये ऑर्थोडोंटिस्ट होते हैं, ये क्या करते हैं, आपके दांतों को सीधा करते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा अगला आइज़। आंखों के लिए हमारे पास कौन होते हैं, this practitioner measures your vision, prescribes the type of glasses that will give you a new and more accurate view of the world. इस टाइप के जो प्रैक्टिशनर होते हैं ये क्या करते हैं, आपका आपके दांतों के विज़न को, सॉरी आंखों के विज़न, दांतों के विज़न का, आंखों के विज़न को ये क्या करते हैं, मेज़र करते हैं, ठीक है। अगर आपको चश्मे की ज़रूरत है तो आपको चश्मा लगेगा, अगर आपको नहीं है तो नहीं लगेगा, ये आपको बतलाते हैं, ठीक है। ऐसा कब करते हैं, ऐसे डॉक्टर की ज़रूरत आपको कब पड़ती है, जब आपको आंखों से कम दिखाई देता है या धुंधला या फिर साफ साफ नहीं दिखाई देता तो आप जाते हो, तो आपको क्या प्रिस्क्रिप्शन होना चाहिए ये प्रिस्क्राइब करते हैं, ठीक है। सो ऐसे क्या कहलाते हैं, ऑप्टोमेट्रिस्ट कहलाते हैं। ऐसे प्रैक्टिशियन क्या कहलाते हैं, ऐसे प्रैक्टिशनर्स क्या कहलाते हैं, ऑप्टोमेट्रिस्ट या ऑप्थेल्मिक ऑप्टिशियन कहलाते हैं। ऑप्थेल्मिक ऑप्टिशियन भी नहीं हम कह सकते हैं, ठीक है। ऑप्थेल्मिक हमने पढ़ाया था लास्ट क्लास में, ऑप्थेल्मोस मीन्स आईज। अब आगे आता है हमारा ग्लासेस। अब क्या होता है, ये जो ग्लास, ये जो ग्लासेस देते हैं हमें, ऑप्टोमेट्रिस्ट ने तो हमें क्या किया, प्रेस्क्राइब कर दिया। उसके बाद क्या होता है हमारा ग्लासेस। This practitioner makes और supplies lenses according to the specifications prescribed by your optometrist और ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। तो आपको जो ग्लासेस देते हैं, जो आपको चश्मे का जो आपको पावर जितना मिलता है या फिर आपको जो कुछ भी प्रेस्क्राइब किया जाता है, उन्हें क्या करते हैं, आपको बना कर देते हैं, ठीक है। सो ये ग्लासेस के स्पेशलिस्ट होते हैं, लेंसेज के स्पेशलिस्ट होते हैं, ठीक है। इन्हें हम क्या कहते हैं, ऑप्टिशियन कहते हैं। क्या कहते हैं, ऑप्टिशियन, ठीक है। समझ में आ गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है हमारा, बोन्स एंड ब्लड वेजल्स। अब क्या होता है, हमारे हड्डियों में अगर कोई कुछ प्रॉब्लम हो जाए, ठीक है, अगर हमारे हड्डियों में कुछ प्रॉब्लम आ जाए तो हम लोग कई दफ़ा क्या करते हैं कि हमारे जैसे होता है कि मान लो कभी हमारा एक्सीडेंट हो गया, कुछ हुआ, तो हमारा हड्डी अगर टूट गया तो, तो फिर हम हड्डी के डॉक्टर के पास जाते हैं और वो उन्हें जोड़ते हैं, ठीक है। बट अगर कभी क्या होता है कि हमारा हड्डी में मोच आ जाता है छो, छोटा सा, या फिर कुछ छोटा मोटा प्रॉब्लम होता है, तो हम कहाँ जाते हैं, ऐसे प्रैक्टिशनर के पास जाते हैं। और ये कैसे इलाज करते हैं हमारा, this practitioner is a member of profession that originated in 1874। इस टाइप का जो प्रोफेशन ये कब ओरिजिनेट हुआ था, 1874 में, when Andrew T Still devised a drugless technique of curing diseases by massage and other manipulative procedures. जी हाँ, ये क्या करते हैं, ड्रगलेस टेक्निक से आपका इलाज करते हैं, ये दवाइयाँ नहीं देते हैं, ये क्या करते हैं, आपके डिजीज़ को मसाज से ठीक कर देते हैं या और भी मैनिपुलेटिव प्रोसीजर्स होते हैं उनसे ठीक करते हैं। Technique based on the theory that illness may be caused by the undue pressure of displacement displaced bone on nerves and blood vessels. ये क्या होता है, ये किस तरह के बीमारियों का इलाज करते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि किसी अनड्यू प्रेशर से कुछ ज़्यादा प्रेशर पड़ जाए किसी हमारे पार्ट में, तो क्या होता है हमारा बोन्स दब जाता है या हमारे नर्व्स दब जाते हैं, नसें कुछ दब जाती हैं, जिससे क्या होता है उस पार्ट में हमें दर्द होने लगते हैं। तो उन्हें ये क्या करते हैं, ठीक करते हैं। और ये किस तरह से ठीक करते हैं, मसाज देकर ठीक करते हैं, बिना किसी दवाई के, बिना किसी ऑपरेशन के, बिना किसी आ, क्या कहते हैं उसे, चीर फाड़ के, ठीक है। उन्हें हम क्या कहते हैं, तो ऐसे प्रैक्टिशनर्स क्या कहलाते हैं, ऑस्टियोपैथ कहलाते हैं, ठीक है। अभी ऑस्टियोपैथ क्यों कहलाते हैं ये तो हम आगे समझेंगे ओरिजिन में, ओरिजिन वाले पार्ट में। सो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे क्या आता है हमारा, अच्छा ये जो ऑस्टियोपैथ होते हैं ये आपने देखा होगा हमारे आसपास गाँव में बहुत देखने को मिलता है। जैसे कि हम लोग कहते हैं कि जा रहे हैं हम अपना आ, म, क्या कहते हैं उसको, जो हाथों से हमारे पैर में मान लो मोच आ गया तो वो हल्का सा तेल लगाते हैं, फिर क्या करते हैं वो उसे मसाज देकर ठीक कर देते हैं। इस टाइप के जो होते हैं ये आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। ये होते हैं ऑस्टियोपैथ। अब आगे आता है हमारा जॉइंट्स एंड आर्टिकुलेशंस। अब ये क्या होता है, तो the basic principle of this practitioner work is the maintenance of the structural and functional integrity of the nervous system. ये क्या करते हैं, हमारे नर्वस सिस्टम जो होता है, हमारे रीढ़ की हड्डी के पास जो नर्वस सिस्टम होता है उस पर ये काम करते हैं, ठीक है। Treatment consist of manipulating most of the articulations of the body, specially those connected to the spinal column. हमारे जो स्पाइनल कॉलम से जो जुड़े होते हैं बहुत सारे वेजल्स जुड़े होते हैं, बहुत सारे नर्व्स जुड़े होते हैं, उनका ये ट्रीटमेंट करते हैं, ठीक है। और इससे क्या होता है गाइस, हमारे जॉइंट्स पे अगर कुछ कभी प्रॉब्लम, जैसे आप देखते हो बहुत ज़्यादा एज हो जाने के बाद हमारे जॉइंट्स में बहुत सारे बहुत तरह के प्रॉब्लम्स आते हैं। जैसे हमारा जॉइंट्स में दर्द होने लगता है, अनप्लीजेंट ये पेन होने लगता है, तो उन पेन्स का क्या कारण होता है, क्यों इलाज करते हैं, कैसे इलाज करते हैं, उस पर ये वर्क करते हैं, ठीक है, ऐसे प्रैक्टिशनर्स, ठीक है। और ये क्या करते हैं हमारे वो स्पाइनल्स, क्योंकि ये इस सारे ही दर्द जो कुछ भी होता है ये हमारे स्पाइन से जुड़ा होता है, ये तो आपको पता ही होगा कि स्पाइनल कॉर्ड से हमारे सारे पेन वगैरह कंट्रोल किए जाते हैं। तो ये क्या करते हैं, उन्हें देखते हैं, उन्हें समझते हैं कि ये क्यों हो रहा है, ठीक है। तो इन्हें हम क्या कहते हैं, कीरोप्रैक्टर कहते हैं, कीरोप्रैक्टर कहते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे क्या हमारा फीट, पैरों से रिलेटेड है। फीट यानी हमारा नीचे वाला जो पैर होता है, जैसे हम आ, जो कि हमारा क्या कहलाता है, feet. This practitioner treats minor foot ailments. हमारे फीट में बहुत सारे एलिमेंट्स हो जाते हैं, छोटे मोटे एलिमेंट्स जो होते हैं, जैसे कि कॉर्न्स हो गया, कैलुसेस हो गया, बुनियंस हो गया, ठीक है, फॉलन आर्क्स हो गया, तो उन्हें क्या करते हैं, ये ठीक करते हैं। एंड में परफॉर्म माइनर सर्जरी, और ये कभी कभी छोटे मोटे सर्जरी भी करते हैं, ठीक है। तो जैसा कि आप देखते होंगे, ये खास करके हमें देखने को मिलता है जो मजदूर लोग जो काम करते हैं उनमें क्या होता है कि उनके पैरों में या हाथों में गांठ टाइप का पड़ जाता है। तो ये जो गांठ का जो इलाज करते हैं वो उन्हें हम कहते हैं कॉन्स। तो वो जो कॉन्स पड़ जाते हैं उन कॉन्स को ये निकालते हैं, कभी कभी सर्जरी करके निकालते हैं या कभी कभी वाइब्रेटिंग प्रोसीजर से करते हैं उनका इलाज। तो इन्हें हम क्या कहते हैं, इस टाइप के प्रैक्टिशनर को हम कहते हैं पोडियाट्रिस्ट या कीरोपोडिस्ट, ठीक है, याद रहेगा। तो इस टाइप के जो प्रैक्टिशनर कहलाते हैं पोडियाट्रिस्ट या कीरोपोडिस्ट क्यों कहलाते हैं, ये तो हम आगे समझेंगे, बट अभी फ़िलहाल आपको यही समझना है कि ये क्या कहलाते हैं, पोडियाट्रिस्ट कहलाते हैं या कीरोपोडिस्ट भी हम इन्हें कहते हैं, दोनों ही कहते हैं, दोनों ही एक दूसरे के जगह पे यूज होते हैं दोनों वर्ड। अब आगे टमाटर, अब आगे हमारा क्या आता है, राइटिंग, ठीक है, जी हाँ, राइटिंग के भी कुछ ना कुछ प्रैक्टिशनर्स होते हैं, ये राइटिंग पे भी कुछ ना कुछ काम करते हैं। So this practitioner analyzes hand writing to determine character, personality और aptitude and is often called upon to verify the authenticity authenticity of signatures, written documents etc। तो यही जो करते हैं, ये क्या करते हैं, हमारे हैंड राइटिंग को डिटरमाइन करते हैं, उन्हें एनालाइज करते हैं, उसके बाद ये उसी से पकड़ लेते हैं। जैसे होता है ना, बहुत सारे लोग पकड़ते हैं कि ये किसकी हैंड राइटिंग है, ये हैंड राइटिंग उससे मैच कर रही है या फिर नहीं कर रही है, ये हैंड राइटिंग ऑथेंटिक है, सही है या गलत है, उस पर ये वर्क करते हैं, ठीक है। तो राइटिंग्स पे वर्क करने वाले क्या कहलाते हैं, ग्राफोलॉजिस्ट, इन्हें क्या कहते हैं, ग्राफोलॉजिस्ट। फिर आगे हमारा आता है दसवां and last idea, getting old. ये सीनियर सिटीजन्स के लिए होते हैं। ऐसे प्रैक्टिशनर्स क्या करते हैं, this person deals with the economic, sexual, social retirement and other problems of the elderly. यानी जो बूढ़े लोग होते हैं उनमें, क्योंकि आपको पता है कि बूढ़े लोग, जब इंसान बूढ़ा होता है तो उनमें बहुत तरह के बीमारियां आने शुरू हो जाते हैं। ये आपको देखने को मिलता होगा, आपके घर में अगर कोई बूढ़े बुजुर्ग हो गए तो आपको पता चलता होगा कि उनमें बहुत तरह की परेशानियां होने लगती हैं।
इकोनॉमिक परेशानी, सेक्सुअल, सोशल, रिटायरमेंट, इस तरह के बहुत सारी परेशानी होते हैं उन्हें। तो इन परेशानियों को कौन देखते हैं? जीरोंटोलॉजिस्ट देखते हैं। कौन देखते हैं? ए जीरोंटोलॉजिस्ट, ठीक है, याद रहेगा। और याद ना भी रहे तो अभी हम पढ़ेंगे तो सारा कुछ याद हो जाने वाला है, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सो, अब हमने कितने सारे वर्ड्स पढ़े अभी, ये देखना है आपको। दस वर्ड्स पढ़े, क्या क्या? Psychologist, psychoanalyst, orthodontist, optometrist, optician, osteopath, ठीक है, फिर कीरोप्रैक्टर, पोडियाट्रिस्ट, ग्राफोलॉजिस्ट, जीरोंटोलॉजिस्ट, ये सारे हमने पढ़े अभी। ये इनके प्रोनाउंसिएशन है, ये आप अच्छे से प्रोनाउंस करना सीख जाओ यहाँ से। अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे हमने क्या क्या देखा, तो साइकोलॉजिस्ट जो होते हैं ये किस तरह के, इनका किस में इंटरेस्ट होता है, ये किस तरह का इलाज करते हैं साइकोलॉजिस्ट, बताओ। तो साइकोलॉजिस्ट जो होते हैं वो क्या करते हैं, हमारे बिहेवियर को देखते हैं, ठीक है, ये हमारे बिहेवियर को समझते हैं। उसके बाद आता है हमारा साइको एनालिस्ट। जो साइको एनालिस्ट होता है वो क्या करता है हमारे, जी हाँ, अनकॉन्शियस माइंड को पढ़ता है कि हमारे अनकॉन्शियस माइंड में क्या चल रहा है, ठीक है। फिर आता है हमारा ऑर्थोडोंटिस्ट। ऑर्थो मीन्स सीधा करना, ओडोंटोज मीन्स दांत, ये तो आपको पता ही होगा, डोंटोज जहाँ भी आ जाए दांत आप खोज लो, टीथ हो गया हमारा। ऑप्टोमेट्रिस्ट, ऑप्टोमेट्रिस्ट क्या होते हैं, ऑप्टो मीन्स ऑप्थेल्मो, याद करो, आंखों से रिलेटेड होता है, तो ये हमारे आँखों को देखता है, यानी विज़न हो गया हमारा। फिर आगे आपका ऑप्टिशियन, ऑप्टिशियन कौन होते हैं, लेंसेज वाले होते हैं जो हमें चश्मे देते हैं, ऑप्टोमेट्रिस्ट के प्रिस्क्रिप्शन को देखते हैं और उस अनुसार से हमें जो लेंसेज देते हैं, ग्लासेस के माहिर होते हैं ये ग्लासेस के फील्ड में, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्या करना है, सारा कुछ मैच करना है, ये तो आपने पढ़ ही लिया अभी। तो ये रहे इसके आंसर्स, यहाँ से आप मैच कर लो अच्छे से। और सबसे पहले तो आपको वीडियो पॉज करके इनको मैच करना है, फिर आपको आंसर्स देखना है, ठीक है, ये मुझे बार बार बोलना ना पड़े। सो अब आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है हमारा, ट्रू फॉल्स। ये तो वाकई बहुत मज़ेदार होता ही है आपके लिए अगर आप करते हो ईमानदारी से तो, ठीक है। So a psychologist must be a physician. एक अगर कोई साइकोलॉजिस्ट है तो क्या उन्हें फिजिशियन होना ज़रूरी है? जी नहीं, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, उन्हें कोई ज़रूरत नहीं है फिजिशियन होने की। साइकोलॉजिस्ट वो आपको ऐसे ही आपको ठीक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद a psychologist sorry a psychoanalyst follow Freudian technique. क्या साइको एनालिस्ट फ्रूडियन टेक्निक को फॉलो करते हैं? बिल्कुल करते हैं, है ना। तो इस तरह से आपको क्या करना है, सबको मैच करना है, ट्रू फॉल्स जो कुछ भी आपको देखना है, कॉपी में लिखना है, उसके बाद आपको आंसर्स मैच कर लेना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Can you recall the words, अब आप क्या इन वर्ड्स को रिकॉल कर सकते हो? तो करो recall. Delves into the unconscious, इसके लिए कौन सा वर्ड आता है? पी फॉर क्या, वो आप देख लो, ये मैं नहीं बताने वाला हूँ, ठीक है। ये रहे इसके आंसर्स। और आगे अब आता है हमारा सेशन एट। एट सेशन में अब क्या करेंगे वो तो आपको पता ही है। अब हम ओरिजिन को देखेंगे हर एक वर्ड्स के। सो अब इस सेशन में हम पढ़ेंगे ओरिजिन एंड रिलेटेड वर्ड्स। जो हमारा आठवां सेशन, इसमें हम क्या पढ़ेंगे? ओरिजिन रिलेटेड वर्ड्स, ठीक है। तो क्या ओरिजिन है, तो सबसे पहले हम इस, इस ओरिजिन, इस सेशन में हम सिर्फ एक वर्ड के ओरिजिन को समझेंगे और उससे रिलेटेड वर्ड को समझेंगे, ठीक है। वो कौन सा वर्ड है? Mental life. मेंटल लाइफ, लोगों के मेंटल लाइफ से रिलेटेड कितने वर्ड्स होते हैं। तो सबसे पहला हमारे पास क्या है? साइकोलॉजिस्ट। हमने पढ़ा psychologist is built upon the same Greek root as psychiatrist, psych जिसका मतलब होता है स्पिरिट, सोल और माइंड, ठीक है। साइकेट्रिस्ट किससे बना है? इट्रिया से। साइक और इट्रिया से बना है, जिस, जिसमें इट्रिया का मतलब क्या होता है? Medical healing. उसी तरह से साइकोलॉजिस्ट जो है ये हमारे दो वर्ड से बने हुए हैं, साइक और लोगोस। लोगोस का मतलब, साइक मतलब तो पता है आपको माइंड, और लोगोस का मतलब क्या होता है? साइंस और स्टडी। इसलिए साइकोलॉजिस्ट का मतलब क्या हो गया कि one who studies the mind, जो आपके माइंड को पढ़ता है, ठीक है। The field is psychology and the adjective is psychological, ठीक है। अब साइक जो है हमारे पास, इसका इंग्लिश में अपना भी एक मीनिंग है, क्या? तो it designates the mental life, the spiritual और non physical aspect of one's existence. यानी कि साइक का मतलब क्या होता है? लोगों का इंटरनल लाइफ जो होता है, यानी कि पर्सनल लाइफ जो होता है, मेंटल लाइफ जो होता है, उसे हम साइक कहते हैं, ठीक है। और इसके लिए एक एडजेक्टिव जो यूज होता है हमारे लिए वो क्या होता है? साइकिक। लास्ट में आई सी लग जाता है, साइकिक। और साइकिक न सिर्फ एडजेक्टिव की तरह यूज होता है, इसका एक अपना अलग ही मीनिंग होता है। अगर कोई साइकिक पर्सन है तो उसे हम क्या कहते हैं कि ही पोजेजेस अ सिक्स्थ सेंस। वो क्या कर रहा है? उसके पास एक सिक्स, सिक्स्थ सेंस। हमारे पास नॉर्मली फाइव सेंस होते हैं, ठीक है, बट ये जो साइकिक पर्सन है उसके पास एक एक्स्ट्रा सेंस होता है कि वो किसी चीज़ का पहले से आभास कर सकते हैं, पूर्वाभास कर सकते हैं, ठीक है। और वो कहते हैं कि मुझे तो पता था ऐसा होने वाला था, वो रियल में ऐसा पता लगा लेते हैं, ठीक है। बहुत कोई तो ऐसे ही बस कहते हैं, बट ये जो साइकिक पर्सन होते हैं उन्हें पहले से ही आभास हो जाता है। तो ये जो सिक्स्थ सेंस है जो उनका काम करता है, जैसे दूर से ही अगर दूध की खुश बदबू आ रही होती है तो वो दूर से ही लगा लेते हैं, पक्का कहीं ना कहीं दूध गिरा है, दूध जल रहा है, है ना। तो ये सिक्स्थ सेंस होता है, ये नॉर्मल लगभग में छोटे मोटे लेवल पे पाया ही जाता है सारे लोगों में। ये मैंने आपको सिर्फ एक एग्जांपल दिया, ठीक है। तो ऐसे पर्सन क्या कहलाते हैं? साइकिक पर्सन कहलाते हैं, ठीक है।
बट इसका कोई लॉजिक नहीं होता। अगर कोई कह दे कि ये होगा और हो जाता है, तो अब आप उससे पूछोगे कि ये किसने कैसे कहा आपने, ये आपको कैसे पता चला पहले से कि ऐसा होने वाला है, तो उसके पास कोई लॉजिक नहीं होता है, ठीक है, किसी लॉजिक पे नहीं करता, बस उनको ये आभास हो जाता है, ये सेंस होता है उनके पास कि उन्हें ये पता चल जाता है, ठीक है, और इसका कोई लॉजिक नहीं होता उनके पास। क्लियर? ऐसे पर्सन को हम साइकिक कहते हैं, ठीक है। सो, अब साइक पे ही हमारे बहुत सारे और भी वर्ड्स हैं। क्या है? तो सबसे पहला है साइकोपैथिक। तो psych means mind and pathos means suffering और डिजीज, सफरिंग और डिजीज, ठीक है। तो suffering from a severe mental और इमोशनल डिसऑर्डर। तो ऐसे पर्सन जो होते हैं साइकोपैथिक पर्सन, ये बहुत ही हाई लेवल के मेंटल डिसऑर्डर पे सफ़र कर रहे होते हैं, ठीक है, ये उस दौर से गुजर रहे होते हैं, मतलब उस बीमारी से गुजर रहे होते हैं। और इस टाइप के लोग थोड़े खिसके हुए होते हैं। ये खास करके इस टाइप के जो लोग होते हैं वो क्राइम्स पे ज़्यादा, क्राइम वाले फील्ड में ज़्यादा ये पाए जाते हैं, ठीक है। साइकोपैथिक पर्सन जो होते हैं वो क्रिमिनल्स जो होते हैं वो साइकोपैथिक क्रिमिनल्स होते हैं अक्सर, ये आपको देखा देखने को मिल सकता है। यानी कि उनके कारनामे अगर आप देखोगे तो किसी को बहुत बेरहमी से मार दिया, किसी को आ, बहुत सारे आपको उल्टे पुल्टे केसेस देखने को मिलेंगे। तो वो जो करते हैं, मतलब एक तरह से समझो कि आपको सुन के ये लगेगा कि आखिर ये आदमी कर कैसे सकता है इतना बे बेरहमी वाला काम। तो ऐसे पर्सन जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं, साइकोपैथिक कहलाते हैं, ठीक है। अब अगला आता है हमारा साइकोसोमेटिक। और ये साइकोपैथिक जो होते हैं ये सोसाइटी के लिए बहुत ही डेंजरस होते हैं, ठीक है। इन्हें सोशियोपैथ भी हम कहते हैं, एक इनके लिए टर्म यूज होता है सोशियोपैथ, यानी सोसाइटी के लिए ये बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम होता है, ठीक है। सोसाइटी सोसाइटी को इनसे बहुत खतरा होता है। अब आ गया था हमारा सोशियो साइकोसोमेटिक, जिसमें दो वर्ड से मिलकर बना है, साइको और सोमा। सो ये किससे बना है, साइक और सोमा से। साइक मतलब क्या होता है, माइंड, और सोमा मीन्स बॉडी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि illness resulting from the interaction of mind and body. ये आपको एक किस तरह की बीमारी होती है, मतलब कि समझो कि आप बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव होते हो अपने लिए इस बीमारी में। क्या आप ओवर प्रोटेक्टिव होते हो कि जैसे कि आपको क्या लगता है कि मेरा सर दर्द कर रहा है, किसी सिचुएशन में आपको लगता है कि नहीं आज मेरा सर दर्द बहुत ज़्यादा कर रहा है, हालांकि आपको ऐसा है नहीं, डॉक्टर आपको कहते हैं कि ये ऐसा आपको कोई बीमारी नहीं है, बस आपको भ्रम है। लेकिन क्या होता है कि उसी भ्रम भ्रम में क्या होता है, आप सोचते सोचते आपके सर में सच में दर्द करने लग जाता है, ठीक है। तो ये माइंड और बॉडी के बीच जो इंटरेक्शन होता है, आप माइंड में सोच रहे हो और सोचते सोचते वो आपके बॉडी आपका उस तरह से रिएक्ट करने लगा, ठीक है। तो उस तरह के लोग क्या कहलाते हैं, साइकोसोमैटिक कहलाते हैं, ठीक है। साइकोसोमैटिक लोग जो होते हैं वो मन ही मन सोचते सोचते बीमार पड़ जाते हैं, ठीक है। और ये अपने आप को लेकर बहुत ओवर प्रोटेक्टिव होते हैं और इसलिए वो उनके साथ ऐसा होता भी है, ठीक है। अब आता है हमारा साइको एनालिसिस। साइको एनालिसिस तो आपको देख के ही लग रहा होगा क्या है, साइक प्लस एनालिसिस। साइक का मतलब भी पता है आपको, एनालिसिस का मतलब भी पता है आपको। So psycho psychological treatment based on Freudian technique, ये तो आपको पहले ही बता दिया मैंने। फ्रूडियन टेक्निक जो है उस पर अगर आपको आपके माइंड को एनालिसिस, अनकॉन्शियस माइंड को एनालिसिस करके अगर इलाज किया जा रहा है तो उसे हम क्या कहते हैं, साइको एनालिसिस कहते हैं। और इस तरह के जो पर्सन होते हैं वो क्या कहलाते हैं, साइको एनालिस्ट कहलाते हैं, ठीक है। अब आगे साइकोजेनिक। अब ये साइकोजेनिक जो होते हैं ये क्या होता है, साइक प्लस जेनेसिस से बना, जेनेसिस मीन्स ओरिजिन। तो ये क्या होता है, आपके ओरिजिन से ही ये आपको बीमारी जो होती है आपके ओरिजिन से ही होती है, ठीक है। Psychological origin of a problem, ये आपके ओरिजिन, आपके जो प्रॉब्लम है आपको उसका ओरिजिन कहाँ है, तो ये जो पढ़ते हैं, ये जो आपका ओरिजिन तक जो जाते हैं आपके प्रैक्टिशनर, इन्हें हम क्या कहते हैं, साइकोजेनिक कहते हैं, ठीक है। अब आगे आता है हमारा साइकोथेरेपी। साइकोथेरेपी क्या होता है, psych plus therapy, treatment of psychogenic. तो साइकोजेनिक पर्सन जो होते हैं उनके जो इलाज किए जाते हैं उस थेरेपी को हम क्या कहते हैं, साइकोथेरेपी कहते हैं, ठीक है। और इस पर्सन को साइकोथेरेपिस्ट कहते हैं। और इसके लिए जो एडजेक्टिव वो बहुत ही अजीब सा यूज हुआ है, देखो साइकोथेरेप्यूटिक, ठीक है, साइकोथेरेप्यूटिक। आगे देखते हैं अब क्या है, तो ये साइक पे रिलेटेड थे, ठीक है, याद रहेंगे ये सारे वर्ड्स आपको। सो, अब चलिए देखते हैं कौन कौन से वर्ड्स हमने पढ़े। तो सबसे पहले ये सारे रूट वर्ड्स हमने पढ़े, ठीक है। साइक मीन्स क्या होता है, स्पिरिट, सोल या माइंड। इट्रिया मीन्स क्या होता है, मेडिकल हीलिंग, तो ये हमने, ये तो हमने पहले भी पढ़ा है। इक तो हमारे लिए एडजेक्टिव बनाता है किसी भी वर्ड से जुड़ करके, लास्ट में सफिक्स होता है ये। Soma means body, genesis means birth या ओरिजिन, और पैथोज मीन्स सफरिंग, ठीक है, या डिजीज। आगे चलते हैं, ये सारे वर्ड्स हमने पढ़े, पढ़ लेना आप इन्हें, ये इनके प्रोनाउंसिएशन रहे। Psychology, psychological, psych, psychic, psychopathic, psychopathy, psychopath, ये सारे वर्ड्स हमने पढ़े, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम, मैच द फॉलोइंग. इन्हें क्या करना है आपको, मैच करना है। कहाँ से कौन सा मैच होगा ये आप देख लेना, मैच कर लेना, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, ये रहे इनके आंसर्स और ट्रू फॉल्स ये भी आप कर लेना, ट्रू फॉल्स आप कर ही लोगे। अब आगे बढ़ते हैं हम, फिल इन द ब्लैंक्स, ये आपको हिंट दिए हुए हैं, पी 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 सारे तो साइक से ही रिलेटेड है इसमें जो हमने पढ़े, तो ये भी आपका हो ही जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं हम, क्या है हमारा सेशन नाइन, ठीक है। सेशन नाइन में क्या पढ़ेंगे हम, और कुछ वर्ड्स को अब हम उनके रूट वर्ड्स पे नज़र डालेंगे और देखेंगे क्या है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं द होल टूथ, दांतों के लिए हमारे पास कौन से वर्ड्स हैं।
तो दांतों के लिए क्या होता है हमारे पास, सबसे पहले हमने जो पढ़ा था, याद करो लास्ट सेशन में ये हमने पढ़ा था, डोंटोज मीन्स दांत होता है, ये तो आपको पता ही है। तो ऑर्थोडोंटिस्ट हमने पढ़ा था, as we discovered in chapter 4 is built on orthos, orthos means straight, correct, plus odontos tooth. तो ऑर्थोडोंटिस्ट जो होते हैं वो आपके दांतों को क्या करते हैं, सीधा करते हैं, ठीक है। फिर आता है पेडोडोंटिस्ट। पेडोडोंटिस्ट क्या होता है, बच्चों के दांतों के लिए होता है। पेडोस मीन्स क्या होता है, बच्चा, ठीक है, ये तो आपको पता ही है। तो specializes in the care of children's teeth, ठीक है। Speciality is pedodontia and adjective pedodontic, ठीक है। फिर पेरिडोंटिस्ट। पेरिडोंटिस्ट क्या होता है गाइस, पेरी मीन्स, पेरी मीन्स चारों तरफ, ये आपने पढ़ा होगा, पेरी मीन्स चारों तरफ, जैसे कि हम पढ़ते हैं पेरीमीटर, आप याद करो पेरीमीटर मीन्स क्या होता है, चारों तरफ की लंबाई को पेरीमीटर बोलते हैं। उसी तरह से पेरी मीन्स क्या होता है, चारों तरफ, एंड ओडोंटोज मीन्स दांत। सो पेरिडोंटिस्ट क्या होगा, इज ए गम स्पेशलिस्ट, ये आपके मसूड़ों का स्पेशलिस्ट होता है, ठीक है। अगर आपके मसूड़ों में कोई प्रॉब्लम है तो आप कहाँ जाओगे, पेरिडोंटिस्ट के पास जाओगे, ठीक है। तो अब आप इसके स्पेशलिटी को आप बता सकते हो और एडजेक्टिव वर्ड्स को भी बता सकते हो, इसके लिए कौन सा एडजेक्टिव वर्ड यूज किया जाता है, तो मैं इतने दिन, इतने दिनों से आपको बता, बताते आ रहा हूँ। तो स्पेशलिटी क्या होगी और एडजेक्टिव वर्ड इसके लिए क्या यूज हो सकता है, ये आप बता सकते हो, बता देना। फिर एंडोडोंटिस्ट। एंडोडोंटिस्ट क्या होता है, एंडोन। एंडोन मीन्स क्या होता है, इनर, विद इन, इंटरनल जो होता है उन्हें हम एंडोन कहते हैं, and odontos means teeth. So इस, इस टाइप के जो लोग होते हैं, specializes in work on the pulp of the tooth and in root canal therapy. RCT जो किया जाता है आपके दांतों का, जो आपने देखा होगा ये ब्लू ब्लू लाइट मारा जाता है आपके दांतों पे, और आरसीटी जो किया जाता है, तो ये क्या करते हैं, आपके दांतों के पल्प यानी इंटरनल दांतों के अंदर की जो प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे आपके दांतों में कैविटीज़ हो गए या कुछ हो गए, तो उस तरह के जो प्रॉब्लम्स जो ट्रीटमेंट देते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, इंडोडोंटिस्ट कहते हैं, ठीक है। इसके स्पेशलिटी और एडजेक्टिव को आप लिख लेना। फिर आता है हमारा एक्सोडोंटिस्ट। एक्स मीन्स बाहर, ये तो हमने पढ़ा है, याद करो, एक्सोथर्मिक रिएक्शन, एग्जिट, एक्स से ही बने होते हैं सारे। तो एक्स मीन्स क्या हो गया, out, and odontos means teeth. तो स्पेशलाइजेज इन टूथ एक्सट्रैक्शन, ये क्या करते हैं, आपके दांतों को एक्सट्रैक्ट करते हैं, बाहर निकालते हैं, ठीक है। एक्सोडोंटिस्ट, हम कभी-कभी जाते हैं एक्सो अपने दांतों को बाहर निकलवाने, उखड़वाने के लिए, कभी-कभी ऐसे सिचुएशन आ भी जाते हैं कि आपको दांतें निकलवाने पड़ते हैं, तो इन्हें हम क्या करते हैं, कहाँ जाते हैं हम, एक्सोडोंटिस्ट के पास जाते हैं, ठीक है। सो ये दोनों आप लिख लेना तो बना ही लोगे आप, जैसे यहाँ पे बना सकते हो जैसे पेडोडोंशिया, उसी तरह से एक्सोडोंशिया, ठीक है, और एक्सोडोंटिक बता दिया मैंने आपको। अब आगे बढ़ते हैं हम, दांतों पे हो गया। अब हम चलते हैं मेजरमेंट पे। मेजरमेंट पे हमारे पास क्या है, तो हमने पढ़ा था optometrist by etymology measures vision. Optometrist कौन होते हैं, जो हमारे विजन को मेजर करते हैं, ठीक है। The term is built on opsis optikos, जिसका मतलब होता है vision, view, plus metron. Metron का मतलब क्या होता है, मेजरमेंट। तो इन दोनों को मिला के हमारे पास क्या वर्ड्स हैं, ऑप्टोमेट्रिस्ट, ठीक है, याद रहेगा। सो, अब आगे बढ़ते हैं। मेट्रॉन पे हमारे पास और भी बहुत सारे वर्ड्स हैं, जैसे thermometer, barometer, sphygmomanometer and metric system. तो थर्मोमीटर क्या होता है हमारा, an instrument to measure heat, ये तो आपको पहले से ही पता है, बट ये बना किस पे, थर्म पे बना है, ठीक है, जिसका मतलब क्या होता है, हीट, और मीटर मीन्स जो मेजर करता है। फिर आगे हमारा बैरोमीटर, जो हमारे एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मापता है। सो ये किस पे बना, बैरोज पे बना है, जो वेट होता है, जिसका मतलब, एंड एडजेक्टिव इज बैरोमेट्रिक, ठीक है। फिर स्फिग्मोमैनोमीटर, ये क्या होता है गाइस, आपने देखा होगा हमारे बीपी को मापने के लिए एक लंबा सा डॉक्टर साहब लेकर आते हैं मशीन। उस मशीन का नाम आज तक हम नहीं जानते थे, शायद ही कोई जानते होंगे इसका नाम, बट बहुत कम ही जानते थे, मैं तो नहीं जानता था, बट आज मैंने जाना कि उसे हम स्फिग्मोमैनोमीटर कहते हैं। क्या कहते हैं, स्फिग्मोमैनोमीटर। क्यों कहते हैं, क्योंकि स्फिग्मोज मतलब होता है पल्स, और आपके पल्स के रेट को जो मेज़र करता है उसे हम क्या कहते हैं, स्फिग्मोमैनोमीटर, याद रहेगा। उसके बाद मेट्रिक सिस्टम, ये क्या होता है, एक डेसिमल सिस्टम होता है वेट को मेज़र करने के लिए, ठीक है, किसी भी चीज़ के वेट को या किसी मेजरमेंट को देखने के लिए सिस्टम होता है मेट्रिक सिस्टम। फिर आता है हमारा third number, bones, feet and hands, ठीक है, सब में क्या होता है, बोन्स होते हैं, फीट्स और हैंड्स में जो होते हैं क्या होते हैं, सब में बोन्स होते हैं। तो बोन्स से रिलेटेड हम क्या क्या पढ़ते हैं। So osteopathy combines Greek osteon, osteon का मतलब क्या होता है, बोन विथ पैथोज, ठीक है। सो ऑस्टियोपैथी जो होता है क्या होता है, जो बोन्स के डिजीज़ को देखते हैं, ठीक है। And osteopath aims to restore the normal functions and stability of the joints to help the body heal its. यानी कि इस टाइप के जो डॉक्टर्स होते हैं, ऑस्टियोपैथ डॉक्टर जो होते हैं, इनका क्या एम होता है कि आपको आपके बॉडी के नॉर्मल फंक्शन को, स्टेबिलिटी को एनालाइज करे। और जैसे होता है ना, मैंने आपको बताया था मसाज से या नॉर्मल टेक्निक से क्या करते हैं आपके आ, इलाज को करते हैं, ठीक है। और ये क्या करते हैं, आपको कुछ खास दवाई वगैरह नहीं देते हैं, बस ये अपने हाथों से ही आपके बोन्स को सही जगह पे ला देते हैं। अगर कुछ अनड्यू प्रेशर पड़ गया आपके बोन्स पे तो ये सही जगह पे ला देते हैं ताकि आपके दर्द को कम कर सके। और ये बॉडी इसे छोड़ देते हैं बॉडी को कि ताकि ये खुद से हील कर सके खुद को, ठीक है। तो इस टाइप के जो डॉक्टर होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, ऑस्टियोपैथ कहते हैं।
तो अब आगे हमारे पास आता है इसी पे कीरोपोडी। कीरोपोडी क्या होता है गाइस? पोडोज मीन्स तो आपको पता ही है, एंड केयर, केयर मीन्स क्या होता है? हैंड। केयर मीन्स होता है हैंड, यानी कि जिसे हम इंग्लिश में कीरो यूज़ करते हैं। तो कीरोपोडी क्या हो गया? The care and treatment of people's feet. तो आपके फीट में अगर कुछ प्रॉब्लम है, पोडोज मीन्स क्या होता है? फीट। आपके फीट में अगर कुछ प्रॉब्लम है, किस तरह के प्रॉब्लम्स मैंने आपको बताए थे कि पैरों में गांठें पड़ जाती हैं ज़्यादा काम करने पे, तो उन गांठों को निकालने के लिए हम क्या करते हैं, कहाँ जाते हैं? कीरोपोडिस्ट के पास जाते हैं, ठीक है। और ये क्या करते हैं, अपने हाथों से इसका इलाज करते हैं, ठीक है। सो इसलिए हम क्या यूज़ करते हैं, कीरोपोडी यूज़ करते हैं। कौन सा टर्म यूज़ करते हैं? Chiropody. And chiropractor heal with their hands. Chiropractor क्या करते हैं, वही आपके स्पाइनल कॉर्ड्स में या फिर आपके शरीर में हड्डी में कुछ प्रॉब्लम हुआ तो ये क्या करते हैं, हाथों से उन्हें मसाज करके ठीक करते हैं। और कीरोप्रैक्टर और ऑस्टियोपैथ ये जो होते हैं दोनों एक दूसरे के लगभग सिनोनिम ही होते हैं, दोनों एक तरह से ही इलाज करते हैं, हाथों से मसाज देकर आपके ट्रीटमेंट करते हैं, ठीक है। सो ये क्या कहलाते हैं, कीरोप्रैक्टर कहलाते हैं। इन अभी समझ में नहीं आएगा तो मैं आपको आगे फ़ोटो भी दिखलाता हूँ कीरोप्रैक्टर कौन होते हैं, कीरोपोडी क्या होता है, ठीक है। आगे आता है कीरोग्राफी। ये किसके लिए यूज़ होता है, हैंड राइटिंग के लिए यूज़ होता है। Chiro means hand and graph, graphene means क्या होता है, लिखना। तो कीरोग्राफी क्या हो गया, हैंड राइटिंग। सो अब अगला हमारा है chiromancy. Chiromancy is the art of reading palms to tell someone's future. Chiromancy में क्या होता है, हमारे हाथ को देखकर फ्यूचर को बतलाया जाता है, ठीक है। और ये किससे बना है, मेंसी, यानी मीन्स प्रेडिक्शन। मेंसी का मतलब क्या होता है, प्रेडिक्शन। एंड कीरो मीन्स आपका हाथ, आपका आपके हाथ को देखकर जो प्रेडिक्ट करते हैं, जो बाबा लोग करते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, कीरोमेंसी कहते हैं, ठीक है। तो ऐसे पर्सन को कीरोमेंसर कहते हैं और इस एडजेक्टिव को क्या कहते हैं, कीरोमेंटिक कहते हैं, ठीक है, याद रहेगा। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे क्या हमारा, हाँ ये देखो, ये है आपका कीरोपोडी। ये आता है हमारा कीरोपोडी, जो हमारे फीट में से अगर कुछ गांठें पड़ जाती हैं तो उनका क्या करते हैं, ये इलाज करते हैं। फिर आता है हमारा कीरोप्रैक्टर, ये कीरोप्रैक्टर कहलाते हैं और ये कहलाते हैं कीरोमेंसी, जो हमारे हाथ को देखकर भविष्य को बतलाते हैं, ठीक है, याद रहेगा। यही ऑस्टियोपैथ भी यही कहलाते हैं, जो हाथों से मसाज देकर हमारे प्रॉब्लम्स को ठीक कर देते हैं, ठीक है। अब आगे चलिए देखते हैं आगे क्या हमारा एक और रूट है हमारे पास, पॉज या पोडोज। पोडोज पे हमने पढ़ा था ना अभी, उसी पोडोज पे कुछ और वर्ड्स हैं हमारे पास। तो पोडोज पे क्या हो गया हमारा, ऑक्टोपस। सबसे पहला था ऑक्टोपस। ऑक्टो मीन्स हमने पढ़ा होगा, ऑक्टो मीन्स होता है आठ, जैसे हमने पढ़ा है ना, हेक्स मीन्स सिक्स हो गया, सेप्ट मीन्स सेवन हो गया, ऑक्ट मीन्स एट हो गया, ऑक्टागोनल, हेक्सागोनल, ठीक है। उसी तरह से ऑक्ट मीन्स क्या होता है, eight. The eight armed sea creature, जिसे हम क्या कहते हैं, ऑक्टोपस कहते हैं। ये तो आपको पता ही है ऑक्टोपस क्या होता है, बट इसके लिए ग्रीक वर्ड जो है वो ऑक्टो से बना हुआ है, जिसका मतलब होता है ऑक्टोज यानी एट।
अब अगला आता है प्लेटिपस। प्लेटिपस क्या होता है? The strange water mammal with a duck's bill, webbed feet and a beaver like tail that produces by laying eggs. ये तो आपको जैसे पता चल रहा है कि जैसे आपने देखे होंगे बत्तख के जो पंजे होते हैं वो थोड़े चौड़े होते हैं, होते हैं ना, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, उसी तरह का एक मैमल होता है जिसे हम प्लेटिपस कहते हैं। ये एक स्ट्रेंज मैमल है जिन्हें हम देखे नहीं हैं आज तक, वो आप गूगल करके देख लेना प्लेटिपस क्या होता है। तो ये जो प्लेटिपस नाम पड़ा है ये एक ग्रीक वर्ड है प्लेटीज। प्लेटीज का मतलब होता है ब्रॉड या फ्लैट, उसी से पड़ा है इसका नाम प्लेटिपस, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, फ्लैट फुट, जिसके क्या होते हैं पंजे चौड़े होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, प्लेटिपस कहते हैं, ठीक है। अगला आता है पोडियम। पोडियम तो आपने बहुत देखा होगा, a speaker's platform, etymologically a place for the feet, जहाँ पे खड़े होकर पोडियम से भाषण जो देते हैं नेता लोग, या फिर कॉलेज में बहुत आपको देखने को मिलता होगा पोडियम जो होता है, जिनके जहाँ पे खड़े होकर माइक वगैरह लगे होते हैं, उन्हें पोडियम कहते हैं, ठीक है। ये कहाँ से बना है, सफिक्स ईएम। ईएम का मतलब क्या हो गया, प्लेस वेयर। ईएम का मतलब ये होता है प्लेस, ठीक है, जहाँ से हम किसी काम को करते हैं। जैसे जिम्नेजियम हो गया, स्टेडियम हो गया, ऑडिटोरियम हो गया, इन जगहों पे क्या करते हैं, ये एक तरह का प्लेस होता है, ठीक है। और पोड मीन्स तो आपको पता ही है, पोडोज मीन्स पैर हो गया, तो पोडियम मीन्स क्या हो गया, प्लेटफॉर्म, जहाँ से हम स्पीकर लोग भाषण देते हैं। अगला आ गया ट्राईपॉड। ट्राईपॉड, ट्राई मीन्स क्या होता है, three, bi monos means one, bi means two and tri means three. तो तीन पैर वाले जो होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, ट्राईपॉड कहते हैं। जैसे कैमरा के स्टैंड के लिए आजकल बहुत ज़्यादा देखने को मिलता होगा ट्राईपॉड यूज़ किया जाता है, ठीक है, स्टैंड फॉर ए कैमरा और अदर डिवाइस। ट्राई मीन्स क्या होता है, थ्री। कहते हैं पोडिएट्रिस्ट। पोडिएट्रिस्ट क्या होता है, another name for chiropodist. Chiropodist को हम पोडिएट्रिस्ट भी कहते हैं, ठीक है, और इसके लिए स्पेशलिस्ट को हम पोडिएट्री भी कहते हैं, ठीक है। सो यहाँ तक समझ में आ गया आपको। अब चलिए देखते हैं क्या है। तो ये थे कुछ वर्ड्स और उनके ओरिजिन्स। अब हम एटिमोलॉजी को देखते हैं, ठीक है, जो जो हमने पढ़े, कौन कौन से रूट वर्ड्स हमने पढ़े अभी। तो ये सारे रूट वर्ड्स हमने पढ़े। तो पहला जो है हमारे पास ऑर्थोज, ठीक है, जिसका मतलब होता है स्ट्रेट या करेक्ट। फिर ओडोंटोज पढ़ा, फिर पेडोज पढ़ा हमने, फिर इक, पेरी, एंडो, एक्स, ऑप्सिस और या ऑप्टिकोज, मेट्रोन, थर्म, ये सारे हमने पढ़े अभी। इसके अलावा भी और कुछ पढ़े हैं, जैसे बैरोज हो गया यानी weight, sphygmos means pulse, osteon means bone, pathos means suffering या डिजीज, पॉज, पोडोज मतलब फुट, ऑक्टो, प्लेटिस, इयम, ट्राई, शेयर या कीरो एंड मेंसी एंड इट्रिया, ये सारे हमने पढ़े। इनमें कुछ हमने पहले भी पढ़े हुए हैं, कुछ नए पढ़े, ठीक है। अब आगे चलिए देखते हैं आगे क्या है हमारा। ये सारा वर्ड्स जो हमने अभी देखा पीछे, इन्हें आप प्रोनाउंस करना सीख लोगे। और ये सारे वर्ड्स हैं जो हमने पढ़े, ठीक है। आगे उनमें उनके अलावा और भी कुछ वर्ड्स हैं, ये भी हमने पढ़े अभी, देख लेना आप, ठीक है। अब आगे चलते हैं। ये रहा आपका मैच द फॉलोइंग, इन्हें आप मैच कर लोगे आगे पीछे जैसे भी होगा। आप पढ़ो अच्छे से, मैच करो और आगे बढ़ो, ठीक है। आगे क्या ये इसका आंसर रहा। फिर आगे है हमारा फिर द मैच द फॉलोइंग है, इनको मैच करना है। वीडियो को पॉज करो, मैच करो जो हमेशा करते आए हो। ये रहे उनके आंसर्स। आगे फिर बढ़ो, ये ट्रू फॉल्स हो गया, ट्रू फॉल्स को अटेंड करो आप। कुछ और ट्रू फॉल्स हुए उन्हें अटेंड करो, ये उनके आंसर्स रहे, ठीक है। फिर रिकॉलिंग द वर्ड्स, हम कैसे रिकॉल करते हैं वर्ड्स को, उन्हें रिकॉल करना है, ठीक है। ये उनके आंसर्स रहे। अब आता है सेशन टेन। दसवें सेशन पे क्या है हमारा, कुछ और वर्ड्स हैं। क्या वर्ड्स हैं वो हम देखते हैं, उनके ओरिजिन को देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला आ गया हमारा राइटिंग और राइटर्स। राइटिंग पे हमने कुछ वर्ड्स, कुछ एक वर्ड हमने पढ़ा था, याद करो आइडियाज़ में, तो वो क्या था, ग्राफोलॉजिस्ट था, ठीक है। तो ग्राफोलॉजिस्ट कहाँ से बना है, ये ग्राफिन से बना है। ग्राफिन का मतलब ही होता है टू राइट, ठीक है। So we know that graphologist analyzes handwriting, the term combining graphene with logos. तो ग्राफोलॉजिस्ट क्या करते हैं, हमारे हैंडराइटिंग को एनालाइज करते हैं, जैसा कि हमने पढ़ा। तो ये कहाँ से बना है, ग्राफिंग और लोगोस से बना है। तो ग्राफिन मतलब राइटिंग और लोगोस मीन्स उसकी स्टडी करना, उन्हें समझना। The speciality is graphology and the adjective is graphological. Clear, कहाँ से बना ग्राफोलॉजिस्ट बता दिया मैंने आपको। अब इसी ग्राफिन पे बहुत सारे वर्ड्स हैं, जैसे हो गया हमारा पहला क्या है, कैलीग्राफी। कैलीग्राफी क्या है गाइस, तो कैलोज मीन्स होता है beauty, kallos means beauty and graphein means to write. So beautiful writing को हम क्या कहते हैं, कैलीग्राफी कहते हैं, ठीक है। और इस पर्सन को हम कैलीग्राफर कहते हैं और एडजेक्टिव कैलीग्राफिक होता है, ठीक है। उसी तरह से हाँ, कैली पे ही, ब्यूटी पे ही एक और है, क्या है, कैलीपिजियन। कैलीपिजियन क्या होता है, कैलोज मीन्स होता है ब्यूटी और पाइज मीन्स होता है बुटॉक्स यानी बैक, ठीक है। तो वैसे person possessed of beautiful buttocks जिनका होता है उन्हें हम क्या कहते हैं, कैलीपिजियन कहते हैं। और ये मोस्टली वुमेन्स के लिए यूज होता है कैलीपिजियन वर्ड, ठीक है। उसके बाद आता है कैकोग्राफी। अब अगर कैली मीन्स सुंदर होता है तो ज़रूर कुछ बदसूरत भी होता होगा, जिसे हम कहते हैं बैड, हार्श, उन्हें हम कैकोज से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो कैकोज मीन्स क्या होता है, बैड या हार्श, बिल्कुल कैलोज का अपोजिट कैकोज होता है, ठीक है। तो कैकोग्राफी क्या हो गया गाइस, ग्राफिन मीन्स लिखना, तो बैड, स्क्रॉली और एलिजिबल हैंड राइटिंग जो बिल्कुल पढ़ने लायक ना हो उन्हें हम क्या कहते हैं, कैकोग्राफी कहते हैं, ठीक है। So person is cacographer and adjective cacographic. Doctors क्या होते हैं, कैकोग्राफी ही होते हैं डॉक्टर, अक्सर कैकोग्राफर डॉक्टर्स ही पाए जाएंगे आपको अक्सर, जिनका हैंड राइटिंग आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, वो मेडिकल वाले ही समझते हैं, ठीक है। अब आगे आता हमारा ग्राफिन पे और भी कुछ वर्ड्स हैं, ठीक है।
सो ग्राफिन पे क्या क्या वर्ड है, हमने पढ़ा है कार्डियोग्राफ, याद करो, डिस्कस्ड इन चैप्टर 4, हमने चैप्टर 4 में पढ़ा है cardiograph. Etymologically a heart writer, जो हार्ट को राइट करता है, जो इस टाइप का होता था, याद करो इस टाइप का, ये होता है हार्ट राइटर जो हम देखते थे, और इसे हम क्या कहते हैं, कार्डियोग्राफ कहते हैं, है ना। और इसके मशीन को हम क्या कहते थे, कार्डियोग्राम कहते थे, याद आया। उसी तरह से फोटोग्राफ, फोटोग्राफ क्या हो गया गाइस, तो फोटो मीन्स होता है लाइट, फोटोज मीन्स क्या होता है, लाइट, एंड ग्राफ मीन्स लिखना, तो रिटर्न बाय लाइट। तो आपका, आपने देखा होगा जब आप कभी जेरोक्स भी करवाते हो तो आप कभी उसे उठा कर देखना, जब जेरोक्स हो रहा होता है तो देखना एक लाइट पास होता है वहाँ से, तो वो जो लाइट पास होता है उसी के, आ, इफेक्ट से वो क्या होता है, हमारा जेरोक्स बनता है, यानी फ़ोटो हमारा बनता है। तो फोटो मीन्स ही होता है लाइट एंड ग्राफ मीन्स लिखना, यानी कि फोटोज़ को देखकर जो लिख देता है उसे हम फोटोग्राफ कहते हैं, ठीक है। कहता है फोनोग्राफ, फोनोग्राफ क्या होता है, साउंड राइटर, जो सुनकर लिखता है, यानी फ़ोन मीन्स ही होता है साउंड, इसलिए साउंड, इसलिए तो फ़ोन से हमारा फ़ोन बना है, टेलीफोन, ठीक है। जो दूर के, टेली मीन्स होता है दूर और फ़ोन मीन्स क्या होता है, साउंड, जो दूर के साउंड को हमारे तक पहुंचाते हैं उन्हें हम टेलीफोन कहते हैं, ठीक है। उसी तरह से फोनोग्राफ क्या होता है हमारा, साउंड राइटर, जो सुनकर लिखता है उसे फोनोग्राफ कहते हैं। फिर टेलीग्राफ, टेलीग्राफ क्या होता है, डिस्टेंस राइटर, याद करो अभी मैंने आपको क्या बताया, टेली मीन्स डिस्टेंस, टेलीफोन में जो होता है उसे टेली मीन्स डिस्टेंस और ग्राफ मीन्स लिखना, तो डिस्टेंस राइटर जो दूर के, अ, अ, चीज़ों को लिखते हैं उसे क्या कहते हैं, टेलीग्राफ कहते हैं। उसके बाद आगे हमारा बायोग्राफी, बायोग्राफी तो आपको पता ही होगा, लाइफ राइटिंग, जो लोगों का अपना बायोग्राफी होता है। बायोज मीन्स होता है लाइफ, खुद के लाइफ के बारे में जो लिखता है उसे हम, अ, ऑटोबायोग्राफी कहते हैं, या दूसरे के लाइफ के बारे में लिखता है उसे हम बायोग्राफी कहते हैं। Many of these new roots will be discussed in greater detail in later chapters, आगे हम इनके और अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। फिलहाल आपको तो लगभग समझ में आ ही गया होगा इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। सो, ये हो गया राइटिंग पे। अब आता है हमारा अगला ageing and the old. Ageing यानी कि जब लोग बूढ़े हो जाते हैं, ठीक है। So we know that geriatrician specialises in the medical care of the elderly. जो जीरेट्रिशियन होते हैं वो क्या किसमें स्पेशलाइज, स्पेशलाइज होते हैं, वो बूढ़े लोगों के प्रॉब्लम्स को लेकर वो बहुत ही क्यूरिटी, बहुत ही स्पेशलाइज्ड होते हैं, वो समझते हैं बूढ़े लोगों को। हम लोग के सामने क्या होता है, जब बूढ़े लोग आते हैं और वो अपने समस्याओं को रखते हैं तो हम बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाते हैं सुनकर, झूठ मूठ का ये पगलाता है, लेकिन वो समझते हैं, वो जो होते हैं जीरेट्रिशियन जो होते हैं। सो, ये किससे बना है, ग्रीक जीरास से बना है, ठीक है। इसी का एक डेराइव्ड फॉर्म है जीरोन, जिसका मतलब होता है ओल्ड मैन। जीरोन का मतलब क्या होता है, old man. The root is gerontologist, और इसके लिए क्या बना हमारा, जीरोंटोलॉजिस्ट बना है। The speciality is gerontology and the Adjective is gerontological. Clear, समझ में आ गया। उसी तरह से एक और वर्ड है, ये तो होगा हमारा ग्रीक वर्ड, लेकिन एक लैटिन में सिनेक्स का मतलब भी वही होता है, ओल्ड ही होता है, ओल्ड एज ही होता है, ठीक है। इसी से हमारे पास बहुत सारे वर्ड्स हैं, जैसे सिनाइल हो गया, सिनेसेंट हो गया, सीनियर हो गया, सीनेट हो गया, ये सारे वर्ड इसी सिनेक्स से बना है। तो सिनाइल का मतलब क्या होता है guys? Showing signs of physical and mental deterioration that generally marks very old age. तो सिनाइल जब होता है लोगों में, तो जब लोग ओल्ड होने लगते हैं तो उन्हें उनमें एक साइन देखने लग मिलने लगता है, हमें देखने को मिलने लगता है कि हाँ, उनके फिजिकल एक्टिविटीज़ को देख करके, उन्हें उनके मेंटल एक्टिविटीज़ को देख करके हमें पता लगने लगता है कि ये इनका अब उम्र हो गया। हम लोग कई दफ़ा बोल भी देते हैं कि यार अब उम्र हो गया, छोड़ो ये कुछ भी बोलता है बोलने दो, ये ऐसे ही रिएक्ट करता है, अब उम्र हो गया, ठीक है ना। तो जब एज वेरी ओल्ड एज हो जाता है तो उन्हें हम क्या कहते हैं, सेनाइल कहते हैं। फिर सेनेसेंट क्या होता है, एजिंग और ग्रोइंग ओल्ड। सेनेसेंट मीन्स क्या होता है, बढ़ना, ग्रो करना, उम्र बढ़ना, ठीक है। उसके बाद सीनियर तो आपको पता ही है, ओल्डर, जो सीनियर होते हैं आपसे, जो ओल्डर होते हैं उन्हें सीनियर कहते हैं हम, और नाउन को सीनियरिटी कहते हैं। सीनेट, सीनेट तो आपको पता ही होगा, जो यूएस के जो पार्लियामेंट है उसे हम सीनेट कहते हैं। सीनेट क्यों कहते हैं गाइस? क्योंकि वहाँ पे वो काउंसिल होता है ओल्डर लोगों का, ओल्डर इन द सेंस कि एज से ओल्डर नहीं, जो अनुभव से, एक्सपीरियंसेस से जो ओल्डर होते हैं, ठीक है, वाइजर सिटीजन्स जो होते हैं, उनके जो, उनका जो काउंसिल होता है उसे हम क्या कहते हैं, सीनेट कहते हैं। और ये आपको पता होगा वहाँ के पार्लियामेंट को हम सीनेट के नाम से जानते हैं, वो सीनेट कहते हैं, ठीक है। और वहाँ के जो मेंबर होते हैं उन्हें सीनेटर कहते हैं, ठीक है। सीनेट मतलब समझ में आ गया। तो ये थे एजिंग एंड द ओल्ड पे रिलेटेड वर्ड्स, ठीक है, क्लियर, समझ में आ गया। अब हम इनमें कौन कौन से रूट वर्ड हमने पढ़ा वो हम देखते हैं। सो, ये सारे रूट वर्ड्स हमने पढ़े, ग्राफिन, शीयर, कैलोज, अर, इक, ये सारे आपने पढ़े, इन्हें आप देख लेना, ठीक है। और इनसे रिलेटेड आप इंग्लिश वर्ड्स भी लिख सकते हो, लिख लेना। आगे इसमें जो हमने पढ़े, इन वर्ड्स को पढ़ा हमने, उन्हें आप प्रोनाउंस करना सीख लो, देख लो, ये सारे वर्ड्स हमने पढ़े हैं, ठीक है। अब आगे मैच द फॉलोइंग, इन्हें आपको क्या करना है, मैच करना है, कहाँ से कौन से मैच होंगे वो आप मैच कर सकते हो, कर लेना, ठीक है। फिर आगे हमारा आंसर, फिर आगे वीडियो को पॉज करो, ट्रू फॉल्स करो, आगे बढ़ो एंड ये वर्ड्स को रिकॉल करना है, रिकॉल कर सकते हो आप, ठीक है। सो अब आगे बढ़ते हैं हम। इसमें हो गया आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ये आप जो ऑब्जेक्टिव कर सकते हो आराम से कर लेना, ठीक है। वीडियो को पॉज करना है, करना है पहले अपनी कॉपी पे, फिर मैच करना है आंसर, ठीक है। क्लियर, समझ में आ गया। फिर ये सारे रूट्स हमने पढ़े, यहाँ पे उनके एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं उन रूट्स से बने हुए वर्ड्स, बट आपको क्या करना है, उनके मीनिंग्स को लिखना है, ठीक है। इन रूट्स के मीनिंग्स को लिखना आप लिख लोगे आसानी से, क्योंकि आपने पढ़े बहुत अच्छे से, आई होप आपने बहुत अच्छे से इस वीडियो को देखा है, तो आप आसानी से लिख सकते हो, ठीक है। फिर से ये रूट्स हो गए, उनके एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, आपको मीनिंग्स लिखने हैं, लिख लोगे आप। सो, अब आगे बढ़ते हैं टीज़र क्वेश्चन। अब हमारा सेशन खत्म होने को, और लास्ट में हम क्या पढ़ते हैं, टीज़र क्वेश्चंस को देखते हैं। So the first one is Latin octoginta is a root related on Greek octo, जो किस पे बना हुआ, ऑक्टो पे बना हुआ, जिसका मतलब होता है eight. How old is an octogenarian, octogenarian कितना ओल्ड हो सकता है, ये आपको पता चल जाएगा। आप अगर रूट वर्ड आपने अगर अच्छे से पढ़ा होगा उसका मीनिंग आप आसानी से निकाल सकते हो, निकालो और लिखो, ठीक है। इन सारे के आंसर्स मैं आपको कहाँ देने वाला हूँ, चैप्टर एटीन्थ में देने वाला हूँ, ठीक है। So second one is you are familiar with cacos. Cacos का मतलब तो आपको पता ही है, जिसका मतलब होता है बैड या हार्श। इन द कैकोग्राफी हमने पढ़ा, कैकोग्राफी में हमने पढ़ा था। एंड विथ फाउंड, फोन का मतलब क्या होता है, साउंड, जो हमने फोनोग्राफ में पढ़ा। Can you construct a word ending in the letter Y that means harsh unpleasant sound. क्या आप ऐसा वर्ड बना सकते हैं जो वाई से एंड हो और जिसका मतलब क्या हो, हार्श या अनप्लीजेंट साउंड हो, जिसका मीनिंग, ऐसा वर्ड आप बना सकते हो, तो बनाओ, लिखो इसमें। फिर आता third number, using callipygian as a model, can you construct a word to describe an ugly. Callipygian अगर खूबसूरत औरतों के लिए यूज होता है तो अगली औरतों के लिए या फिर अगले, अगली पर्सन के लिए क्या यूज होगा, या अनशेपली रेयर के लिए क्या यूज़ होगा, ये आप बना सकते हो, तो बनाओ। फिर आ गया using the prefix tele. Tele का मतलब क्या होता है, डिस्टेंस, मैंने आपको बताया, उस पर आपको वर्ड बनाना है, बना लोगे आप। ये सारे वर्ड्स, मतलब कितने तरह के वर्ड्स दिए हुए सारे आप बना लोगे, और सारे के आंसर आपको कहाँ मिलने वाले हैं, चैप्टर एटीन में मिलने वाले हैं, ठीक है। तो ये रहे आपका, आपका सेशन यहीं पे आज ख़त्म होता है। ये हमने किसके बारे में पढ़े आज, प्रैक्टिशनर्स के बारे में पढ़ा, ठीक है। अब आगे हम और भी पढ़ेंगे। सो यहाँ तक आई होप आपको सब कुछ समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो आप जाके अपना बुक पढ़ो, वहाँ से अब आप उनको क्या करो, रिलेट करो, समझो। अब देखो आपको बुक अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तब तक के लिए thank you and bye, see you in the next session.